आतरत बतूल शाम का वक्त था दीबा और वक्की टीवी लाउंज में बैठे थे। उनके पसंदीदा कार्टॉन शुरूआ होने वाले थे। मामा और पापा किसी रिष्टादार की आयादत के लिए गए थे। और दोनों को समझा कर गए थे कि लड़ना नहीं और घर से बाहर नहीं जाना। अब वो दोनों मजे से कार्टून देख रहे थे कि अचानक लाइट चली गई और घपंधेरा हो गया। दीबा अंधीरे से बहुत डरती थी। वो जोर-जोर से रौने लगी डर तो विकी को भी लग रहा था। लेकिन वो जाहिर नहीं कर रहा था क्योंकि व वो दीबा से बढ़ा था। वो दीबा को चुप भी करवा रहा था और साथ माचस भी ढोंड रहा था ताकि मूम बती जला ले। लेकिन अंधीरे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। दीबा रुय जा रही थी। अचानक उन्हें अंधीरे में कोई चीज चमकती नजर दीबा खामोश हो गई वो दोनों गौर से उधर देख रहे थे। उन्हें महसूस हुआ कि ये सामने शुकीस पर रखी दीबा की बार्बी डूल की आखें हैं। जो चमक रही थी अचानक बार्बी डूल जंप लगा कर उनके सामने वाले शीशे के सीनियर टीबल पर आ गई उसके हाथ में मायक था जिसमें वो बहुत सरीली आवाज में गाना गा रही थी। मायक से रूशनी निकल रही थी। दीबा और वक्की खुश होकर तालियां बजाने लगे उनका डर बिलकुल खत्म हो गया था। जारी है। जैसे ही डूल का गाना खत्म हुआ वक्की का खल जोने शुकिस से बाहर आ गए। और उनका दिल बहलाने लगे फिर अचानक उन्होंने बांसरी की आवाज सुनी ये आवाज बहुत खुबसूरत थी। उनका दिल चाह रहा था कि जहां से आवाज आ रही है वहीं चले जाएं। सबसे पहले डूल उधर मड़ी जहां से मापा के बीड रोम में दाखिल हो गए। वहां एक सूफे पर एक बहुत प्यारी परी बैठी थी, वही बांसरी बजा रही थी। परी ने बांसरी बजाते बजाते बच्चों को बीड पर आने का इशारा किया। दीबा और विकी अपने मामा पापा के बेड पर लेट गए तो परी ने लोरी शुरू कर दी, ऐसी ही लोरी मामा उनको सुना कर सुलाती थी, अब वीकी और दीबा आहिस्ता आहिस्ता सो रहे थे, जब वो गहरी नींद में चले गए, तो सारे खुलोने भी वापस शोकीस में चले गए, और परी भी शायद अब दूसरे बच्चों की मद देर हो गई थी, उन्हें दीबा का बहुत फिक्र था, क्योंकि वो बहुत छोटी थी, अभी पल्ले ग्रूप में थी, और अंधीरे से बहुत डरती थी, मामा को जब टीवी लाउंज में बचे नजर नहीं आये, तो वो बहुत तेजी से पूरे घर में ढोंड रही थी, पा उन्से लौरी सुनने के बाद उनके चेहरे पर होती थी,